अगर आप petunia के प्लांट से पूरे सीज़न भर बहुत अच्छी फ्लावरिंग भर भर के फूल लेना चाहते हैं तो इस एक खाद को आपको अपने petunia के प्लांट में ज़रूर इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरे garden में लगे हुए जितने भी petunia के प्लांट हैं, सभी में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। सारे के सारे प्लांट जो हैं वो पूरी तरह से फूलों और कलियों से भरे हुए हैं। बहुत सारी वैरायटीज़ मैंने petunia की अपने garden में लगाई है। गमले में भी मैंने petunia के ढेर सारे अलग-अलग कलर और वैरायटीज़ के प्लांट लगाए हैं। साथ ही साथ मैंने हैंगिंग बास्केट्स में भी बहुत सारे petunia के प्लांट्स और वैरायटीज़ लगाई हुई है। सभी प्लांट में आप देख सकते हो सारे के सारे जो प्लांट हैं वो पूरा फूलों से भरे हुए हैं। तो अच्छी फ्लावरिंग लेने के लिए petunia की care कैसे करनी है, क्या-क्या टिप्स एंड ट्रिक्स आपको अपनाने हैं, साथ ही साथ कौन से fertilizer और कौन से ज़रूरी काम आपको petunia के प्लांट में टाइम टू टाइम करते रहना चाहिए जिससे प्लांट में फ्लावरिंग ज़्यादा हो सके, उन सभी के बारे में जानकारी आपके साथ शेयर करूंगी। दोस्तों, petunia जो है वो one of the best winter flowering plant में से एक है और ये साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा सन लविंग प्लांट भी होता है। मतलब petunia के प्लांट में जितनी ज़्यादा देर और जितनी अच्छी तरीके से धूप यानी सनलाइट पड़ेगी, आपके petunia के प्लांट में उतनी ही अच्छी फ्लावरिंग होगी और उतनी ही ज़्यादा मात्रा में कलियां भी आएंगी। तो हमेशा अगर आप petunia के प्लांट से ज़्यादा फूल और कलियां लेना चाहते हैं तो उसको ऐसी जगह लगाएं जहां दिन की कम से कम पाँच से छः घंटे की डायरेक्ट धूप जो है वो पड़ती हो। इससे आपका petunia का पौधा अच्छे से ग्रो भी करेगा और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से करेगा। साथ ही जब भी आप petunia के प्लांट को लगाते हो तो जब छोटा प्लांट जब आप लगाते हैं, जैसे ये देखो, ये सारे जो petunia के प्लांट्स आप देख रहे हैं, इनको मैंने बीज के द्वारा लगा के हाल ही में ट्रांसप्लांट करा है। तो इस तरह से जब आप पौधे जब ट्रांसप्लांट करते हो तो पौधे जब एक बार गमले या ग्रो बैग में सेटल हो जाएं, उसके बाद आप उसकी टॉप की पिंचिंग ज़रूर किया करें। इससे पौधे जो होते हैं उसमें नंबर ऑफ ब्रांचेस ज़्यादा आते हैं और जितनी ज़्यादा पौधे में डाल आएगी इन टर्न उसमें जो है उतने ज़्यादा मात्रा में फूल और कलियां आती हैं। तो जैसे आप देखो यहाँ पे मैंने जितने भी पौधे ट्रांसप्लांट करे हैं सभी पौधे की मैंने जो है टॉप से पिंचिंग कर दी है, जिससे पौधे में नीचे से नई नई ब्रांचेस ज़्यादा आने लगी हैं और पौधा इससे धीरे धीरे बहुत ज़्यादा घना हो जाएगा।
ऐसे तो petunia एक बहुत ही ज़्यादा हार्डी प्लांट होता है और बहुत इजी टू ग्रो प्लांट होता है, लेकिन फिर भी कुछ बातें हैं जिसका आपको ध्यान रखना चाहिए जिससे कि आपका पौधा जल्दी से ख़राब ना हो। जैसे जब आप petunia लगाने के लिए उसकी मिट्टी बनाते हो तो उसको एकदम हल्का और वेल ड्रेन्ड बनाया करें, जिससे कभी भी अगर आप एक्सेस वाटरिंग करते हैं तो पानी जो है वो गमले या ग्रो बैग में रुकना नहीं चाहिए। ज़्यादा जड़ों के पास पानी रुकने से petunia के जो पौधे हैं उसकी जड़ें नीचे से ख़राब होने लगती है, या फिर जो पौधे की स्टेम होती है वो मिट्टी में सटी होती है। तो हमेशा अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली होगी तो उससे पौधे में फंगस फैलने के चांसेस होते हैं। और एक बार जब petunia में फ्लावरिंग यानी कलियां आना स्टार्ट हो जाती हैं, उसके बाद आपको प्लांट में कभी भी ऊपर से स्प्रे करके पानी नहीं देना चाहिए। कोशिश करें, मतलब बहुत ज़रूरी हो तभी आप प्लांट में पानी स्प्रे करके दें, या खाद वगैरह देते हैं तभी आप स्प्रे करके दें, वरना प्लांट को आप वॉश नहीं किया करें, नहीं तो इससे जो है कलियां खिलने से पहले ही सड़ या गल सकती हैं। और पौधे में जो भी फूल खिल के मुरझाते हैं यानी जो स्पेंट flower होते हैं, उनको आपको टाइम टू टाइम ऐसे पिंच करके हटाते रहना है। और सिर्फ इस तरह से फूल को तोड़ के नहीं हटाना है, जहाँ से कलियाँ लगी हैं उसके पॉड को भी आपको तोड़ के हटाना है। जैसे आप देखो ये वाला पार्ट, अगर आप इसको तोड़ के नहीं हटाओगे तो यहाँ नीचे जो आपको ये पॉड दिख रहा है यहाँ से बीज बनना स्टार्ट हो जाते हैं। तो flower के साथ साथ flower पॉड को अगर आप तोड़ के नहीं हटाओगे तो यहाँ से बीज बनना जब स्टार्ट होंगे तो प्लांट जो है अपनी सारी एनर्जी बीज बनाने में वेस्ट करेगा, ना कि बाकी और ज़्यादा फूल और कलियाँ खिलाने में। इसलिए flower जो भी मुरझा जाएं उनकी आप टाइम टू टाइम पिंचिंग करते रहें। इससे जब आप कट करके हटाओगे फूलों को जहाँ से खिले हैं वहाँ से नए नए ब्रांचेस भी आएंगे, पौधा भी घना होगा। साथ ही साथ जितना ज़्यादा घना पौधा होगा उतनी ज़्यादा मात्रा में फूल और कलियाँ नई नई निकलते रहेंगी और पूरे सीज़न भर ऐसे फ्लावरिंग इसमें होते रहेगी।
इन सभी care के साथ साथ आपको petunia को टाइम टू टाइम अच्छे से और सही से फर्टिलाइज़ भी करते रहना ज़रूरी है, ताकि उसमें और भी ज़्यादा मात्रा में फूल और कलियाँ आ सके। तो खाद के तौर पे सबसे पहले आपको जो है vermicompost का petunia के पौधे में रेगुलर इस्तेमाल करना है। vermicompost खाद जो होता है वो सभी तरह के पोषक तत्वों से भरपूर होता है, जिसके इस्तेमाल से पौधे अच्छे से ग्रो भी होते हैं और उसमें फूल और कलियों की संख्या भी ज़्यादा आती है। तो vermicompost का आपको petunia के प्लांट में liquidfertilizer बना के देना है। तो उसके लिए आप एक लीटर पानी में दो मुट्ठी vermicompost डाल के अच्छी तरह से घोल लें और vermicompost के साथ साथ पौधे में फ्लावरिंग की संख्या और फूलों का साइज़ को बढ़ाने के लिए टाइम टू टाइम आपको Potassium खाद का भी petunia के प्लांट में रेगुलर इस्तेमाल करना है। तो Potassium के लिए यहाँ पे आप woodash यानी lakdikirakh का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में Potassium पाया जाता है, जिससे आपके petunia के प्लांट में फ्लावरिंग और कलियों की संख्या बढ़ेगी। तो एक लीटर पानी में आपको लगभग एक से दो चम्मच जो है lakdikirakh का इस्तेमाल करना है, उससे ज़्यादा इसको यूज़ नहीं करना है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करके आपको इस लिक्विड खाद को 24 से 48 घंटे के लिए पूरी छाया वाली जगह में रख देना है। उसके बाद इसका आपको इस्तेमाल करना है। और इस्तेमाल करने के लिए प्लांट बड़ा है तो आपको अलग से इसमें पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप इसको प्लांट में डाल सकते हैं। पर प्लांट आप 100 से 200 एम एल ये वाला liquidfertilizer हर 10 से 15 दिन में अपने petunia के प्लांट में इस्तेमाल करें। इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा, प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होगी, साथ ही फूलों और कलियों की जो संख्या है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। और भी petunia के प्लांट से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मैं आपके साथ टाइम टू टाइम शेयर करती रहूँगी। और अगर आज की ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।